So hey what's up guys, कैसे हो आप सब जने। दोस्तों मैं बढ़िया हूँ, आप भी बढ़िया रहना। सो गाइस आज की वीडियो के अंदर ये बात करने वाले हैं कि यार आपके लिए home theater बेस्ट होगा या फिर amplifier अच्छा होगा। अब काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है क्योंकि यार आजकल मार्केट में काफ़ी ज़्यादा अच्छे एम्पलीफायर्स और home theater दोनों अवेलेबल है। तो दोस्तों यार कन्फ्यूज़न तो होता ही है दिमाग में कि यार home theater अच्छा रहेगा या फिर amplifier अच्छा रहेगा, यानी कि home theater खरीदना चाहिए या फिर amplifier खरीदना चाहिए। तो दोस्तों ये कन्फ्यूज़न कहीं ना कहीं आपके दिमाग में भी आया ही होगा कि यार मैं home theater खरीदूँ या फिर ये amplifier को खरीदूँ। तो दोस्तों वो डाउट आज मैं आपका क्लियर करने वाला हूँ। कुछ इतनी अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ बताऊंगा amplifier और home theater दोनों की, ताकि आप आपका खुद डिसाइड कर सकते हो कि यार मुझको क्या खरीदना है। और दोस्तों डिसएडवांटेजेस भी है कि मतलब home theater में क्या कमी रहती है, amplifier में क्या कमी रहती है, वो भी आपको बिल्कुल एक्सप्लेन करूँगा। दोस्तों अपना काम है आपको सही चीज़ बताना, ना कि आ, किसी कंपनी का प्रमोशन करके और उसको बड़ा चढ़ा के दिखाना, ऐसा कुछ भी नहीं। जो सही होता है वो अपन यहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं। दोस्तों मेरी सारी वीडियो एक्सपीरियंस पे बेस्ड रहती है, ना कि किसी किताब में से देख के या फिर कहीं छपा हुआ उसको पढ़ के सुना देता हूँ, ऐसा नहीं रहता है। जो दोस्तों मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया है वो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करना, चैनल पर नए आए तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये गारंटी से मैं कह सकता हूँ कि यार मेरा चैनल आप सब्सक्राइब करोगे तो आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा ही होगा। दोस्तों सबसे बढ़िया बात यह कहना चाहता हूँ कि यार दस वीडियो देखने से अच्छा है कि एक वीडियो देखो, ताकि आपको समझ में आए कि यार भाई करना क्या है, ना कि ये फॉर्मेलिटी वगैरह हो जाती है जो वो सब नहीं। तो दोस्तों आज का वीडियो अपन फाइनली शुरू करते हैं। सो दोस्तों मेरा नाम है चिराग और आप जो चैनल देख रहे हो उसका नाम है TECHNICAL Chirag यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों अब अपन सिंपली बात ये करते हैं कि यार आपके लिए amplifier खरीदना बेस्ट होगा या फिर एक home theater खरीदना आपके लिए सही रहेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही बात करने वाले हैं कि यार एक amplifier खरीदना आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा या फिर एक home theater खरीदना आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। दोस्तों मैं आपको दोनों की डिटेल्स जो है बताऊँगा कि यार home theater के क्या क्या फ़ायदा रह जाएंगे आपको ख़रीदने के टाइम और क्या क्या नुकसान रह जाएंगे, और दोस्तों जो amplifier रहेगा उसके क्या क्या फ़ायदे हो जाएंगे और क्या क्या नुकसान हो जाएंगे खरीदते टाइम। और दोस्तों सबसे पहले अगर आप ये खरीदना चाहते हो तो यार आपका सबसे पहले एक तो बजट जो कि यार आपका जो भी है उसके हिसाब से डिसाइड होगा, और दूसरी चीज़ ये कि आपकी ज़रूरत, यानी कि आपको जो वो home theater या amplifier जो भी खरीदना है वो आप कौन सी जगह में रख के बजाओगे, जैसे कि एक कमरे के अंदर रख के बजाओगे या एक हॉल के अंदर रखोगे, या फिर आपका कोई जिम वगैरह है उसमें आप यूज़ करना चाहते हो, या फिर आपका कोई बड़ा सा मतलब ऐसा छोटा मोटा इंस्ट्रूमेंट का कुछ है और जिसके अंदर आप चाहते हो कि नहीं यार मैं तो यहाँ बजाऊंगा, वो उस उस चीज़ पे भी डिपेंड करता है, यानी उस जगह पे भी डिपेंड करता है आपका home theater या amplifier का लेना। क्योंकि अगर दोस्तों आप गलत चीज़ ले लोगे तो वो दोस्तों वहाँ पे सही परफॉर्म नहीं कर पाएगी, भले आप कितनी ही अच्छी कंपनी के आप ले लेते हो।
अब दोस्तों एक एक की भी बात करेंगे कि यार home theater के जो क्या स्पेसिफिकेशन रहने वाले हैं और amplifier के क्या रहने वाले हैं, जिससे कि आपको ये समझने में थोड़ी आसानी हो जाएगी कि यार मुझको क्या चीज़ खरीदनी चाहिए। अब दोस्तों बेसिकली ये तो मैंने आपको समझा दिया कि यार आपकी ज़रूरतें क्या क्या है। अब दोस्तों सबसे पहले बात करें कि यार आपको घर के लिए चाहिए, यानी कि आपका एक कमरे के अंदर आप चाहते हैं कि यार मैं कमरे के अंदर ऐसे फिट कर लूँ ताकि मेरा सारा उसके अंदर ही फिट हो जाए और मैं ब्लूटूथ से उसको चला सकूँ। तो दोस्तों आजकल amplifier के अंदर भी ब्लूटूथ अवेलेबल है और home theater के अंदर तो आते ही हैं। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि यार मैं कमरे के अंदर यूज़ कर लूँ तो home theater आपके लिए बेस्ट रहेगा। लेकिन आप ये चाहते हैं कि नहीं, मेरा बड़ा सारा हॉल है जिसके अंदर मैं चाहता हूँ कि नहीं यार यहाँ पे मुझको यूज़ करना है और मैं home theater लूँ या फिर amplifier लूँ, ये कन्फ्यूज़न मेरे दिमाग में हो रहा है। तो दोस्तों एक चीज़ आपको मैं क्लियर करता हूँ, अगर आपको छोटी जगह है कोई और उसके अंदर अच्छी क्वालिटी चाहिए तो वो home theater अच्छे से दे पाएगा, ना कि amplifier. क्योंकि amplifier अच्छी क्वालिटी ज़रूर से देगा, लेकिन उसको थोड़ा सा आप home theater से ऊपर रख के चलिए, यानी कि home theater की जो आवाज़ जहाँ पे ख़त्म हो जाती है, amplifier की आवाज़ वहाँ से शुरू होती है, ऐसा कुछ आप समझ सकते हैं। क्योंकि दोस्तों home theater एक, उसका नाम ही home theater, यानी कि वो एक कमरा या फिर एक हॉल को कवर करने के लिए ही बनाया गया होता है। और जो amplifier होता है उसका कोई लिमिट नहीं होती है, आप उस पर अच्छे ड्राइवर यूज़ करके और उसकी आईसी में अपग्रेडेशन करके आप उसको काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हो क्वालिटी के अंदर। तो दोस्तों amplifier काफ़ी ज़्यादा आप उसको फ्यूचर में मतलब आगे से आगे उसको आ, मतलब आपके हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से बना सकते हो। तो दोस्तों amplifier का ऐसा रहता है। अब आपको मैं समझाता हूँ कि यार अगर आपको बड़ी कोई जगह है उसके लिए चाहिए, यानी कि आपका बड़ा हॉल है उसके अंदर आप चाहते हो कि यार मैं यहाँ पे amplifier लूँ या फिर home theater ठीक रहेगा, और आपका अगर जिम वगैरह है उसके अंदर आप चाहते हो कि नहीं यार मैं यहाँ पे क्या यूज़ करूँ, तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको बताता हूँ, आपको एक amplifier लेना चाहिए जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी देगा home theater के मुकाबले। अब दोस्तों आपको लग रहा होगा यार कि amplifier बढ़िया है तो amplifier ही ले लेना चाहिए, home theater क्यों लेवें? दोस्तों इसका भी बहुत बड़ा रीज़न है। जो आपका home theater आएगा वो किस टाइप से आएगा, home theater basically band pass enclosure के अंदर आता है और उसके साथ आपको सैटेलाइट speaker दिए जाते हैं। सैटेलाइट speaker कितने बड़े होते हैं आपको भी पता है, छोटे छोटे से डिब्बे होते हैं। और दोस्तों वो कितनी ही आवाज़ कर लोगे तो वो कितनी ही क्वालिटी दे देंगे, यानी कि उसकी आवाज़ फुल भी कर लोगे तो वो ज़्यादा आपको नहीं दे पाएंगे अच्छी क्वालिटी। यानी कि यहाँ पे ये चीज़ तो प्रूव है कि यार आपका home theater ज़्यादा मतलब लाउड नहीं बच सकता है amplifier के मुकाबले। लेकिन अब अगर बात करें amplifier की, तो दोस्तों amplifier बेसिकली वोल्टेज पे डिपेंड रहता है। आप 50 वोट का amplifier लेते हो तो उसकी कुछ अलग रह जाएगी पावर, आप 100 वाट का, 200 वाट का, 250 वाट का से लेके हज़ार, पंद्रह, पंद्रह सौ वाट जो भी आप लेना चाहें उस हिसाब से उसकी क्वालिटी बढ़ती जाती है। अगर अपन घर के लिए बात करें तो आपके लिए 70 वाट या 100 वाट तक का खूब हो जाएगा amplifier. जैसे कि आप कोई बड़ी जगह में अगर उसको बजाना चाहते हो तो वहाँ पे आपकी क्वालिटी बहुत अच्छी आएगी, लेकिन आपको उसके लिए speaker भी बनाना पड़ेगा या फिर बनवाना पड़ेगा या फिर बना बनाया खरीदना पड़ेगा।
उससे होगा ये कि amplifier अलग चलेगा, यानी amplifier अलग रखा रहेगा, और आपके speaker के दो बॉक्स तो आपको नेसेसरी है ही कि यार दो तो होने ही चाहिए, नहीं तो अच्छी क्वालिटी नहीं आएगी। दो बॉक्स अगर आप speaker के लगाते हो, और वो भी कुछ इसी प्राइस में होंगे जो कि आप home theater में खर्च करोगे, ज़्यादा कोई इसमें प्राइस का भी नहीं रहता है। लेकिन हाँ, ये बात हो जाएगी कि अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर लेते हो और थोड़ा सा इधर एडजस्टमेंट कर लेते हो इन चीज़ों के अंदर, तो दोस्तों आपकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सुधर सकती है home theater और amplifier के मुकाबले। अगर आपको सुनने का शौक है कि यार नहीं मुझे अच्छी क्वालिटी चाहिए, थोड़ा मेहनत करनी पड़े तो चलेगा, तो दोस्तों आप amplifier की तरफ आप थोड़ा सर्च करना ताकि आपको पता चलेगा कि यार amplifier में कितना फ्यूचर है। और home theater तो कंपनियां बना बना के देती है, बहुत सारी कंपनी है, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन कोई मतलब नहीं है। अगर आप उस home theater को तीन से चार घंटा भी अगर फुल वॉल्यूम पर सुन लेते हो तो वो शाम तक फूक जाएगा, इसकी भी गारंटी है। और अगर कोई महंगी कंप-, महंगी कंपनी है, अच्छी कंपनी है, तो दोस्तों उसका आई सी एट होने लग जाएगा, बेस फटने लग जाएगा, यानी कि आवाज़ क्वालिटी बिगड़ जाएगी, ना कि सुधरेगी। लेकिन वहीं पे amplifier की जो लिमिट ही होती है वो होती है तीन से चार घंटा लगातार यूज़ करने के बाद पता चलता है कि यार ये कैसी क्वालिटी दे रहा है। इसलिए दोस्तों amplifier काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा अगर आपको क्वालिटी सुननी है और आपको ये चाहिए कि नहीं मुझे तो बस मतलब है कि यार बस छोटी सी जगह के अंदर मेरा सारा साउंड सिस्टम फिट हो जाए और मुझे मेरा आवाज़ मिल जाए, इतना सा खूब है, तो आप home theater की तरफ जा सकते हो। तो दोस्तों ये था ओवरऑल वीडियो, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताना कमेंट के अंदर। मैंने मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस और राय दी है, ना कि किसी दो जने की वीडियो देख के या कहीं किताब या आर्टिकल में से पढ़ पढ़ के यहाँ पे जानकारी छापी, ऐसा कुछ भी नहीं किया है। जो मुझे लगा मैंने वो किया, क्योंकि दोस्तों मैं खुद भी एक amplifier ही यूज़ करता हूँ। home theater भी मैंने यूज़ किया हुआ है, मेरे पास दोनों रखे हुए हैं, लेकिन मैं amplifier को ज़्यादा आगे मानता हूँ। क्योंकि दोस्तों एक चीज़ और होती है, जो आपका home theater होता है वो दोस्तों आपको एक तो सबवूफर बिल्ट मिलता है, यानी कि अंदर सबवूफर रहेगा बैंड पास इंक्लोजन के अंदर home theater में। तो दोस्तों वहाँ पे आप कुछ भी चीज़ सुनोगे ना तो उसके अंदर आपको लगभग एक जैसी आवाज़ मिलेगी, भले आप कुछ ही सुन लो, उसके अंदर बेस फुल किया उसके बाद कुछ समझ नहीं आता है, बस एक जैसी और एक फ्रीक्वेंट आपको फ्रीक्वेंसी मिलेगी, कुछ समझ नहीं आने वाला कि यार क्या बज रहा है। आप जो कोई भी सुनोगे उसको अगर थोड़ा सा दूर जाओगे, यानी कि गाना यहाँ चला दिया, अब यहाँ से आप खड़े होकर सुन रहे हो, दूर से आपको पाँच गाने दस गाने जो भी बजा लो एक जैसे सुनाई पड़ेंगे। लेकिन अगर आप amplifier पे ये चीज़ करते हो तो दोस्तों आपको हर एक गाना दूर से भी साफ सुनाई देगा, इससे क्वालिटी का भी थोड़ा बहुत पता चलता है। और ये दोस्तों मैं मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ना कि ये देख के छाप के किताबों में से बता रहा हूँ। तो दोस्तों ये था वीडियो, ओवरऑल आपको कैसा लगा मुझे जरूर से बताना। चैनल बनाए जरूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, फाइव के का टारगेट है, फटाफट कंप्लीट करा दो। बहुत टाइम हो गया लेकिन अभी तक भी कोई लोग सब्सक्राइब करके नहीं जाता है, केवल वीडियो देख के जाते हैं। अब दोस्तों वीडियो देख रहे हो इसका मतलब आपको वीडियो तो पसंद है, तो यार सब्सक्राइब करने में क्यों कंजूसी करते हो, सब्सक्राइब भी कर ही दिया।